रीट के विद्यार्थियों, रीट भर्ती पर कई जो बड़े उलटफेर हुए हैं और बीएड और बीएसटीसी जो विवाद है, उसकी भी आज ताज़ा अपडेट है। शिक्षा मंत्री जी लगातार रीट को लेकर बयान दे रहे हैं और इस वीडियो में जानेंगे जो ताज़ा सोशल मीडिया की बड़ी खबरें क्या है जो बेरोजगारों को परेशान कर रही है। चलते हैं। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा रीट पर जो शिक्षा मंत्री जी बोले हैं कल उदयपुर में। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष शिक्षा मंत्री जी ने कहा था कि भाजपा सरकार में भी रीट परीक्षा के बाद सत्रह दिनों तक धरना दिया गया था, तब किसी एजेंसी से जांच क्यों नहीं करवाई। भाजपा पर उन्होंने सीधा सीधा पलटवार किया है। उन्होंने कहा चप्पलों में ब्लूटूथ या कोई गैंग पहले नहीं था क्या? इस रीट में सीबीआई से जांच करवाने की बात ही नहीं है। सीबीआई से उन्होंने कहा कोई जांच नहीं होगी। क्लियर शब्दों में इन्होंने मना किया है। वे वल्लभ नगर और धरियावद जो विधानसभा क्षेत्र है उनमें उपचुनाव से संबंधित और मीडिया के जो भाई हैं वो लगातार उनसे रीट के बारे में पूछ रहे हैं और उन्होंने क्लियर शब्दों में कहा है कि ऐसी कोई बात ही नहीं कि सीबीआई जैसा मामला हो जिससे जांच करवाई जाए। और पूर्व शिक्षा मंत्री वासुदेव देवनानी से भी उन्होंने कहा कहा कि ये पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा जी से मिल नहीं पाते थे, लेकिन मेरी मुलाकात हर तीसरे दिन होती है। तो दोस्तों, शिक्षा मंत्री जी ने रीट के बारे में, सीबीआई जांच के बारे में अभी तक ये बड़ी अपडेट दी है। इसके अलावा जो बीएड दारी लगातार और एसटीसी वाले लगातार धरना दे रहे हैं जयपुर में, शहीद स्मारक में, ये जो अमेंडमेंट आया है, जो गजट नोटिफिकेशन, इसमें आप देख सकते हो कि एकीकृत बीएड और एमएड, एकीकृत बीएड एमएड उसको कहते हैं जो ग्रेजुएशन के साथ एमएड भी होती है, जो बीएड भी होती है। तो ये बीएड और एमएड होगी जब कोई आदमी स्नातकोत्तर कर लेगा, उसके बाद बीएड भी हो जाएगी, एमएड भी हो जाएगी तीन साल में। उत्तीर्ण अभ्यर्थी भी लेवल ए के लिए पात्र। ये आप देख सकते हो कि राष्ट्रीय जो अध्यापक शिक्षा परिषद है एनसीईटी ने तेरह अक्टूबर को जो पूर्ववर्ती नोटिफिकेशन के क्रम में संशोधन किया था, जो संशोधन सिर्फ और एकमात्र यही किया गया था कि जो एकीकृत बीएड और एमएड डिग्री उत्तीर्ण अभ्यर्थी को प्राथमिक अध्यापक कक्षा एक से पाँच लेवल फर्स्ट हेतु पात्र करार दिया है। ऐसे अभ्यर्थी को नियुक्ति पचास छः माह का पात्र करार दिया नहीं, विचार किया जाएगा। इसके कारण ही ये कोर्ट में मामला पहले भी चल रहा है, दो हज़ार अठारह में जो हुआ था, इसी के कारण तेईस जून 2018 नोटिफिकेशन के मार्फत एनसीईटी ने स्नातक में 50 प्रतिशत अंकों के साथ बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी को लेवल वन के लिए पात्र करार दिया था। ये मात्र मामला फिलहाल हाईकोर्ट की डीबी में विचाराधीन है। बीएसटीसी उत्तीर्ण अभ्यर्थी बीएड डिग्री धारकों को लेवल एक में शामिल करने के खिलाफ धरने पर है। बीएड डिग्रीधारी अभ्यर्थियों की ओर से कोर्ट में पैरवी कर रही एडवोकेट सुनील विश्नोई ने बताया कि एनसीटी की ओर से जारी संशोधित नोटिफिकेशन बीएड डिग्रीधारी अभ्यर्थी को लेवल एक में शामिल करने की मांग को मजबूत करता है। उक्त नोटिफिकेशन में बीएड डिग्री धारकों को लेवल एक से वंचित करने का कहीं भी उल्लेख नहीं है। जून 2018 के नोटिफिकेशन के क्रम में उक्त संशोधित नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिससे पचपन प्रतिशत अंकों के साथ स्नातकोत्तर तथा एकीकृत तीन वर्षीय B.Ed एमएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को भी लेवल एक के लिए योग्य करा दिया है। तो दोस्तों, इसमें कहीं पर भी ऐसा नहीं है जो कि इनको शामिल किया जाएगा, ये सिर्फ विचार किया जाएगा। पहले भी जून 2018 का जो गजट नोटिफिकेशन निकला था, उसके कारण ही आज भारत के प्रत्येक राज्य में ये कोर्ट में मामला चल रहा है। इसके अलावा रीट और पटवारी परीक्षा ने अटकाई हजारों शादियां, परिणाम आए तो करवाई शादियां। ये आप देख सकते हो। ये बात पूरी तरह से है कि जिले में दस हजार से अधिक युवतियों को शादी से पहले अपने करियर की चिंता है। इससे सबसे पहले रीट व पटवारी की परीक्षा तय करेगी कि शादी कब की जाए। ये अलवर जिले की बदलती तस्वीर है जिसे समाज ने स्वीकार कर लिया है। महेंद्र यादव, कोचिंग संचालक। अलवर की ये बड़ी अपडेट है। इसमें ये क्लियर कहा गया है कि महिलाएं ये चाहती है कि रीट का परिणाम आ जाए, उसके बाद, और रीट का एग्जाम होने के बाद ही विवादों में चल रहा है, तो शादियां अटकी हुई है भाइयों। रीट भर्ती को लेकर जो दायर पीआईएल हुई थी, उसमें हाईकोर्ट ने दखल देने से इनकार कर दिया है। इसमें कहा गया है कि आप ये जो जनहित याचिका नहीं हो सकती, क्योंकि जो अभ्यर्थी एग्जाम में बैठा था उसी अभ्यर्थी ने ये लगाई तो उसके हित से संबंधित होगी। और एक उन्होंने कहा था कि डबल बेंच में नहीं लगाकर सिंगल बेंच में लगाई जाए। इस प्रकार इसको उन्होंने एक बार के लिए खारिज कर दिया है और अब वो सिंगल बेंच में लगाने लगा सकता है। कथित पेपर लीक मामले में दायर जनहित याचिका खारिज, ये आप देख सकते हो, अलग अलग अपडेट है। इसके अलावा पदोन्नति और सुगम तो तबादलों व रीट भर्ती की राह बने आसान। तो दोस्तों, किस किस में कितने पद खाली है और इसमें देख सकती हो आप लेवल वन और लेवल टू के जो पद खाली है वो अभी वर्तमान में अड़चास हज़ार दो सौ पंद्रह पद खाली है और अगर तीस हज़ार पद और रिक्त हो जाएंगे अगर पदोन्नति हो जाए, थर्ड ग्रेड के टीचर सेकंड ग्रेड में लग जाए तो, क्योंकि थर्ड ग्रेड में नई भर्ती के द्वारा ही पदोन्नत होते लिए जाते हैं तो तीस हज़ार वो चले जाएँगे। तो टोटल पद करके नब्बे हज़ार पद अब राजस्थान सरकार रीट में पदों को लेकर ज़रूर बढ़ोतरी कर सकती है। इसके अलावा पच्चीस हज़ार की नई रीट भी निकाल सकती है अगर सरकार चाहे तो इतने पद खाली है। तो दोस्तों, आज की ये बड़ी अपडेट है और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ऑथेंटिक खबरें लाते रहते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।